नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त vijay vidrohi। कैसे हैं आप? आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले 8-10 मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे मेरे जो मित्र लोग हैं वो मुझे बार-बार लिख रहे हैं कि साहब आपके सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, तो मैं तो अपनी तरफ से मेहनत कर रहा हूं, आप भी थोड़ी सी अपनी तरफ से अतिरिक्त मेहनत कर लीजिए। चलिए कहानी राहुल गांधी से शुरू करते हैं। राहुल गांधी का नया लुक सामने आया है। इंग्लैंड में है, लंदन में है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में है। बाल उन्होंने कटवा दिए हैं और दाढ़ी भी छटवा दी है, ट्रिम कर दी है दाढ़ी। और हिंदुस्तान में वो सर्दियों में भी टी शर्ट में नजर आ रहे थे, वहां पर वो सूट में है, टाई भी बांध रखी है उन्होंने। दाढ़ी हालांकि सफेद है, दाढ़ी रंगाई, रंगाई नहीं है उन्होंने दाढ़ी, लेकिन बड़े स्मार्ट लग रहे हैं, युवा लुक है उनका, नया लुक है एक तरह से हम कह सकते हैं। तो नया लुक राहुल गांधी को तो मिल गया, उनकी नया नैरेटिव भी स्थापित हो गया, लेकिन कांग्रेस कब नहीं होगी? कांग्रेस को कब नया नारा मिलेगा? कांग्रेस को कब नया, नई नीति मिलेगी? क्या रायपुर के अंदर राहुल गांधी और कांग्रेस चूक गई इससे? इसका थोड़ा सा विश्लेषण करने की कोशिश करते हैं। पहली बात है कि सीडब्ल्यूसी का चुनाव, कांग्रेस वर्किंग कमेटी का चुनाव होना चाहिए था, जिससे कांग्रेस डर गई। क्यों डर गई? और मल्लिकार्जुन खड़गे को अधिकार दे दिया गया मनोनयन का। हालांकि ये कहा गया कि 50% सीटें युवाओं के लिए, अल्पसंख्यकों के लिए, महिलाओं के लिए, दलितों के लिए, आदिवासियों के लिए, ओबीसी रखी के लिए रखी जाएगी, लेकिन इससे काम नहीं चलता। कुछ और थोड़ा ब्रॉडर पर्सपेक्टिव होना चाहिए था। मनोनयन के लिए एक टीम होनी चाहिए थी जिसमें युवा और बुजुर्ग दोनों नेता शामिल होते, तो इससे और लोकतंत्र स्थापित होता। युवाओं को लगता कि वाकई में उनको जिम्मेदारी मिलेगी, वाकई में उनका नंबर आएगा, जिससे चूक गई। इससे कांग्रेस नई हो जाती, उसी तरह नया लुक मिल जाता कांग्रेस को, जैसा राहुल गांधी को नया लुक मिला है। मैं बार बार राहुल गांधी का जिक्र करता रहूंगा। संसदीय बोर्ड जी ट्वेंटी थ्री ने कहा था कि बनना चाहिए, आधे सदस्यों का चुनाव होना चाहिए। एआईसीसी के लोग संसदीय बोर्ड बनाए। संसदीय बोर्ड बनता तो वहां लोग खुलकर राय दे पाते, अपने व्यक्तिगत हितों से या व्यक्तिगत लॉयल्टी से, वफादारी से ऊपर उठकर राय दे पाते। उसमें युवाओं का भी नेतृत्व होता, प्रतिनिधित्व होता, तो और ज्यादा कहानी संवरती और कांग्रेस और संवर कर, निखर कर नए लुक के साथ सामने आती, जैसा नया लुक राहुल गांधी का है। नहीं हो सका। एक परिवार एक पद, इसको हाशिए पर डाल गया, डाल दिया गया। बड़ा सवाल उठता है कि आखिर इसको हाशिए पर क्यों डाला गया? बहुत बड़ा सवाल उठता है। सवाल इसलिए उठता है कि क्या सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी यानी आला कमान को एक तरह से बचाने के लिए, इसकी जद में ना आए, इसके लिए इस बात पर विचार नहीं हुआ। दूसरा सवाल ये उठता है कि एक परिवार एक पद को लेकर कि इससे पता लगता है कि राज्य में जो नेता हैं वो हावी हैं, उनका पॉलिटिकल क्लाउट है, पावर सेंटर है, वो अपने परिवार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अपने नज़दीकी लोगों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो स्वाभाविक रूप से इसका खामियाजा उन युवा चेहरों को उठाना पड़ता है जिनका कोई धनी धोरी नहीं है, जिनका पार्टी में कोई खैर ख्वाह नहीं है, और जो दूसरे बुजुर्ग नेता हैं, पावरफुल नेता हैं, इनको आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, इनको मौका नहीं देना चाहते। होना ये चाहिए था कि राज्यवार स्तर पर युवा चेहरे, नए चेहरे तलाशे जाते, उनको जिम्मेदारियां दी जाती, बुजुर्गों को रिटायर किया जाता या उनको मार्गदर्शक मंडल में भेजा जाता, तो कांग्रेस को नया लुक मिलता, वैसा ही नया लुक जैसा कि राहुल गांधी को मिला है। लेकिन फिर रायपुर में ऐसा हो ना सका। गठबंधन राज्यवार स्तर पर करना है, गठबंधन किस रूप में करना है, पार्टी के नेता कह रहे हैं, प्रियंका गांधी ने भी कहा सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस है, 12 करोड़ वोट मिलता है, बीजेपी के बाद सबसे बड़ी पार्टी है। ऐसा कहने से काम नहीं चलेगा और इसके साथ साथ ये जोड़ देने के लिए कि विपक्षी एकता जरूरी है। कांग्रेस को विपक्षी एकता करनी है तो उसमें भी नई स्ट्रेटेजी के साथ सामने आना पड़ेगा। नई स्ट्रेटेजी राज्य स्तर पर नई स्ट्रेटेजी हो, राज्य की इकाइयों को यह अधिकार दिया जाए कि राज्यों के अंदर वो जो वहां की पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बड़ी प्रमुख पॉलिटिकल पार्टी हैं, उनके साथ गठबंधन का मूल रूप से खाका तैयार करे। इससे नई होगी कांग्रेस, संवरेगी कांग्रेस, उसी तरह नई होगी जैसा कि नया लुक राहुल गांधी को मिला है। ये भी नहीं हो सका। हुआ क्या कि अब कहा जा रहा है कि कांग्रेस का नया अध्यक्ष जब चुना जाएगा तो उसके लिए जो चुनाव होगा, अभी तक 10 प्रस्तावक चाहिए होते थे उम्मीदवार को, अब 100 प्रस्तावक चाहिए। यानी शशि थरूर जैसे लोग जिनको 60 प्रस्तावक मिले थे उनको भी चुनाव लड़ने में दिक्कत आए। तो क्या आला कमान चाहता है कि उनके आशीर्वाद के बिना कोई उम्मीदवार कांग्रेस का आगे जाकर नया अध्यक्ष नहीं बने, ऐसा कोई अध्यक्ष ना बन जाए जो उनके लिए खतरा पैदा हो जाए? तो फिर ऐसे में कांग्रेस नई कैसे होगी, संवरेगी कैसे? ये भी अपने आप में बड़ा सवाल उठता है। राहुल गांधी संवर गए, राहुल गांधी नए लुक के सामने आ गए, लेकिन कांग्रेस नए लुक से डर रही है। एक है कि नया नारा क्या हो, नई नीति क्या हो, कांग्रेस का कार्यकर्ता रायपुर से क्या लेकर निकला है, क्या वो नीचे के स्तर तक पहुंचाएगा।
बीजेपी से आपका मुकाबला है, बीजेपी के हिंदुत्व पर आपको चोट करनी है, तो आपको जनता को कन्विंस करना पड़ेगा कि एक अच्छा हिंदू होने का मतलब ये नहीं है कि आप मुसलमान के विरोधी हो जाओ। एक अच्छा हिंदू ये है जो संभाव से काम करे, लेकिन ये काम इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको नए लड़के चाहिए, नए ट्रेंड लड़के चाहिए, उनको ट्रेनिंग देनी है। और आप जाएंगे किसी के घर, खटखटाएंगे दरवाजा एक हिंदू के घर पे, जो मान लीजिए खुले दिल का है, या मान लीजिए वो बीजेपी का घोर समर्थक है, वह मान लीजिए कि वो थ्रेशोल्ड पर है कि इधर वोट दूं या इधर वोट दूं, तीनों ही स्तर पर वो कुछ सवाल पूछेगा, उनके जवाब के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। तो उसके लिए ट्रेंड लड़के चाहिए, ट्रेंड कांग्रेस के कार्यकर्ता चाहिए। आमतौर पर लोग कहेंगे साहब ये मुसलमान घेटों में रहते हैं, मुसलमान अपने घर हथियार रखते हैं, मुसलमान की आबादी बहुत बढ़ रही है और वो एक दिन हिंदुओं पर भी छा जाएंगे। तो आपको बताना है अब आंकड़ों के हिसाब से कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। आंकड़े गलत दूसरी तस्वीर पेश करते हैं और ये उनके सवालों के जवाबों से ऐसे जवाब देने हैं जिससे वो संतुष्ट हो जाएं। तो इसके लिए रायपुर में कुछ काम होना चाहिए था, कुछ होमवर्क होना चाहिए था, कुछ पहल होनी चाहिए थी, कुछ नए लड़कों को, जो कुछ युवा नेताओं को जिम्मेदारी सौंपी जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा भी हो ना सका रायपुर में। ये भी अपने आप में बड़ा सवाल उठता है कि फिर कांग्रेस कैसे नई होगी, कैसे नया लुक, नया आउटलुक मिलेगा कांग्रेस को, जैसा कि राहुल गांधी को नया लुक मिला है। ऐसे लुक के लिए कब तक फिर कांग्रेस तरसती रहेगी? और फिर यही स्थिति है तो 2024 में आप नरेंद्र मोदी का मुकाबला कैसे कर पाएंगे? शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और घंटी जैसी आकृति बेल आइकन इसे दबा दीजिए ताकि आगे कोई मेरा नया वीडियो आए तो आपको तत्काल जानकारी मिल जाए। At the rate Vidrohi seven मेरा ट्विटर हैंडल है, vijay vidrohi सेवन मेरा इंस्टाग्राम पर भी मैंने शुरू किया है vijay vidrohi सेवन के नाम से, उस पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और इसके साथ साथ vijay vidrohi पेज है मेरा फेसबुक पर। आप सबके सुझाव का इंतजार रहेगा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।